Hello everyone, welcome back to our channel Trupti's vlog. और आज ये हमारा सेकेंड डे treatment है और आप देख ही सकते हैं वो पहले से काफ़ी बेहतर है। और आज हम डॉक्टर के सजेशन से उसका treatment कर रहे हैं। कल मैंने निकाल दिया था बहुत सारे maggots टर्पेंटाइन ऑयल के मदद से, और आज हम अभी इसे क्लीन करके बेटाडिन सोल्यूशन में हम लोग ये क्लीन कर दिए हैं अभी। और अभी हम लगाएंगे घाव के ऊपर सेफालिक्सिन पाउडर। वो एक एंटीबायोटिक है जिससे कि सारे maggots मर जाएंगे। तो ये देखिए मैंने सारे वुंड्स पे फिलअप कर दिया है सेफालिक्सिन पाउडर। और सेफालिक्सिन देने के बाद हम एक कॉटन और bandage के मदद से इसको बहुत अच्छी तरह से bandage कर देंगे। तो गाइज़ हम आपको बता दें कि जब भी कोई maggots होते हैं कोई भी dog या pup को, आप नेगासेंट पाउडर या सेफालिक्सिन, छोटे बच्चों को सेफालिक्सिन भी दिया जाता है तो मैं सेफालिक्सिन दे रही हूँ। आप ये दोनों treatment उन्हें दे सकते हैं टू डेज़ तक। दो दिन के बाद आपको कंटिन्यूसली डेली आपको ड्रेसिंग करना पड़ेगा। पहला वॉश आपको बेटाडिन करना है, सेकंड आपको कोई भी ऑइंटमेंट लगाना है जैसे कि हिमेक्स हो या जंबो हिल, ये दो मैं यूज़ करती हूँ ज़्यादातर। और अगर आप स्प्रे लगा लगाएंगे तो आपको स्किन हिल स्प्रे आप ले सकते हैं, वो भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो ये देखिए मैंने एक कॉटन और bandage की मदद से उसको अच्छे तरह से मैं उसको अभी bandage कर रही हूँ। और trupti भी मुझे मदद कर रही है आ, उसका ड्रेसिंग के लिए। तो इसी तरह से हमने सेकेंड डे का treatment कंप्लीट किया है और आ, हम लोग अभी रेगुलर बेसिस में उसको कंटिन्यूसली treatment करेंगे। तो आप देखिए video को एंड तक, और डॉक्टर की मदद से ही आ, हम लोग ये सारा कुछ कर पा, पा रहे हैं। और मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी हमारे डॉक्टर लक्ष्मी डॉक्टर लक्ष्मी प्रिया को, और वो बहुत हमारी मदद करती हैं। हम उन्हें फ़ोन में ही कंसल्ट करके मैक्सिमम हेल्प ले लेते हैं उनसे। तो गाइज़ आप लोगों को भी कोई मदद चाहिए तो आप हमारे साथ कंसल्ट कर सकते हैं। कोई भी Animals के treatment रिलेटेड कुछ भी आपको इंक्वायरी करना है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो इसी तरह से हमने ये उसका bandage कर लिया है अभी, और वो पहले से काफ़ी बेहतर है। गाइज़ आप सब कोई प्रे करिए कि वो जल्दी से ठीक हो जाए। और हमारे जो नेबर हैं सूरज, हम उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं। आज उन्हीं की वजह से ये छोटा मासूम सा बच्चा आज वो ठीक हो पा रहा है। और ये है जिंकोवेट। जिंकोविट जो है ये एक एंटीबायोटिक है, तो वो जल्दी रिकवरी हो जाएगा इससे। तो हमने चार ड्रॉप सुबह उसको दिया, चार ड्रॉप शाम को दिया, तो ट्वाइस ए डे डॉक्टर ने बोला था।
आशा करती हूँ आज का video आपको बहुत पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।